नमस्कार बच्चों आज के इस वीडियो में आप सबका स्वागत है आज हम आपकी लेखा शाष्टर की दूसरी पुष्टक का दूसरा अध्याय अर्थात रिंड पत्र का निर्गम वा मोचन का तीसरा वा अंतिम भाग देखने जा रहे हैं बच्चों से पहले के दोनों भागों में हमने रिंड पत्रों के अर्थ को समझा वो उसके निर्गमन से जुड़े हुए मुख्य प्रविष्टियों वो परिस्थितियों को भी जाना वै आशा करता हूँ अपने उसको देखा होगा और समझ पाए होंगे उन दोनों भागों में हमारा ध्यान रिंड पत्रों के निर्गमन पर केंद्रित था निर्गमन अर्थात उन्हें इशू करना या जारी करना कि कैसे एक कंपनी अलग अलग परिस्थितियों में रिंड पत्र जारी करती है और उसको हम किस प्रकार अपने खातों में दिखात पड़ता है उसे वापस करना पड़ता है वैसे ही रिण पत्रों के माध्यम से जनता से लिया गया रिण भी हमें चुकाना पड़ता है उन्हें वापस करना पड़ता है तो हमारा ध्यान उस पर केंद्रित रहेगा लेकिन उस पर जाने से पहले रिण पत्रों की जो एक विशे रिण पत्रधारकों को देते रहना होता है। चाहे कमपनी को नुक्सान हो, फाइदा हो या कैसी भी परिस्ति हो, कमपनी ब्याज देती ही है। तो ब्याज से जुड़ी हुई क्या एंट्रीज या क्या प्रविष्टियां हमें कमपनी के खातों में करनी होती हैं, हम पहले उस पर डज़र डाल लेते हैं। बच्चों रिड़ पत्रों में दिया जाने वाला ब्याज जो है ना कमपनी के लाब पर एक भार होता है। अर्थात कमपनी के लिए एक हानी या व्याय की तरह माना जाता है। क्योंकि यदि कमपनी ब्याज देगी तो कमपनी का लाब घट जाएगा। और उसे निश्चित रूप से चुकाया जाता है। ये भी हमने बात कि अभी कि ब्याज से हम बच नहीं सकते हैं। कमपनी को चाहे हानी हो या कोई भी परिस्थिती हो उसे ब्याज देना ही पड़ता है। बलकि आयकर अधिनियम 1961 में एक और विशेश प्रावधान है। आयकर अधिनियम उन्हें 61 कहता है कि कमपनी जब रिण पत्र धारकों को ब्याज देती है, उन धारकों के लिए तो वो ब्याज एक लाभ हो जाता है। उनके लिए वो एक आय का श्रोथ हो जाता है। वह आए जो या वह आएकर जो आए देने से पहले या देते वक्त काट लिया जाए उसे हम TDS अर्थात Tax Deducted at Source के नाम से जानते हैं TDS के नाम से इसे जाना जाता है अर्थात इसे श्रोत पर आए की कटवती भी कहा जाता है तो इसका अर्थ यह हुआ कि कंपनी ब्याज तो देगी लेकिन ब्याज पर पहले TDS को काटेगी उसे अलग करेगी और बाद में स्वेम उसे आएकर विभाग के पास जमा करवाएगी तो बच्चों आए इस की प्रविष्टियों पर नज़र डालते हैं जब ब्याज बकाया हो जाए जब ब्याज की तारीख आ जाए तो उस वक्त हमें ब्याज खाते को डेबिट करके आएकर खाते को क्रेट करते हुए रिड़ पत्र धा रखके खाते को भी क्रेट करना है इसका अर्थ क्या हुआ हुआ कि ब्याज कम्पनी के लिए एक व्याय या लाब पर प्रभार है तो ब्याज को तो डेबिट होना चाहिए आयकर कम्पनी इस ब्याज में से काट रही है कम्पनी के लिए वो एक दाहित्व भी है क्योंकि कम्पनी को उसे बाद में आयकर विभाग के पास जमा भी कराना है तो कम्पनी के लिए वो एक दाहित्व है तो उसे हमने क्रिलिट किया और क्योंकि अब ब्याज की राशी देय बन चुकी है, रिण पत्र धारक हमारे लिए एक दाइत्व बन गए हैं, तो उसे भी हमने क्रिलिट किया इसके पश्चात जब हम ब्याज का भुक्तान करेंगे, तो रिण पत्र धारक को डेबिट कर देंगे और बैंक खाते से राशी को निकाल कर दिखा देंगे अब यह ब्याज की राशी कमपनी के लिए तो एक प्रकार की हानी है, तो उसे हम लाब वहानी खाते में डाल देंगे तो हमारी एंट्री हो जाएगी लाब वहानी खाता डेबिट और रिण पत्र ब्याज क्रिट बच्चो इसके पश्चात अब कमपनी को उस कर को भी जमा कराना है, तो कर जमा कराते वक्त हम आयकर देय खाता डेबिट करके बैंक खाता क्रिट कर देंगे तो ये चार मुख्य प्रविष्टियां हमें ब्याज से जुड़ीवी करनी पड़ती हैं तिथियों के अनुसार इसे और अच्छे से समझने के लिए अब हम एक उधारन का सहारा लेते हैं बच्चो एक एप्रेल 2016 को ए लिमिटेड ने 100 रुपे प्रत्य के 2000 रिणपत्र बट्टे पर निर्गमित किये इन रिणपत्रों पर ब्याज की दर 10 प्रतिशत की है उन्हें 10 प्रतिशत के डिसकाउंट यानि बट्टे पर भी जारी किया गया है इनका मोचन हमें 10 प्रतिशत प्रीमियम पर करना है अब रिणपत्रों के निर्गमन तथा 31 मार्च 2017 की समाप्त अवधी के लिए हमें प्रविष्टिया करनी है प्रविष्टिया हमें इस प्रशन में केवल निर्गमन से जुड़ी हुई वह 31 मार्च 2017 की अवधी जब खतम होगी जब विद्वर्ष खतम होगा तो उस वर्ष में ब्याज से जुड़ीवी जो भी प्रविष्टिया है वो भी हमें करनी है हमें ये मान कर चलना है बच्चो बहुत ही महत्वपूर्दानकारी यहां पर है कि यह ब्याज अर्दवारशिक रूप से प्रदटते है यानि ब्याज 6 माही तोर पर दिया जाएगा जिसमें आधा भुकतान पहले 6 माही के अंतपर यानि 3 सितंबर को जबकि बाकी का आधा भुकतान अगली 6 माही के अंतपर यानि 31 मार्च को और व्याज की दर हम पहले ही देख चुके हैं कि 10 प्रतिशत व्याज की दर है तो बच्चो आगे चलते हैं और देखते हैं कि अब इनकी प्रविष्टी हम किस प्रकार करेंगे एक एपरिल को जब हमें आविधन प्राप्त हुए तो हमने आविधन की राशी यहां दिखाई बैंक खाता और रिणपत्र आविधन वा आविधन खाता जो कि हम पहले भी देख चुके हैं क्योंकि 180,000 रुपे के राशी कहां से आई बच्चो सौ रुपे का हमारा रिणपत्र है दस प्रतिशत उस पर बट्टा है यानि रिणपत्र का जारी किया गया मूलिय हो गया 90 रुपे एक रिणपत्र कंपनी ने जनता को 90 रुपे में दिया है और ऐसे 2000 रिणपत्र है तो इस प्रकार कुल मूलिय कितना आ गया 2000 रुपे एक लाक असी हजार रुपे फिर इसे हमने हस्तांतरित करना है तो हस्तांतरित करते वग जैसा कि हमने पिछले भाग में भी सीखा था हमें मोचन की परिस्थिती का भी ध्यान रटना है पहले तो हमने ये आवेदन वाबंटन खाता एक लाक असी हजार रुपे डे पर जारी किया पहले तो कंपनी को 20,000 रुपे का ये डिसकाउंट भी दिखाना है इसके पश्चात कंपनी जब यह रिड़ पत्र मोचन या वापस करेगी तो भी कंपनी दस परतिशत का प्रीमियम यानि 20,000 रुपे प्रीमियम देगी जो की मोचन पर दिया जाएगा यह भी क 20,000 आविदेन पर प्राप्थ हुए 2,00,000 उनका मूल्य है लेकिन कुल हानी 40,000 की है इस वज़ा से 20,000 रुपे का प्रीमियम भी हमने दिखाया और हमारी एंट्री जो है संतुलितिया बैलेंस्ट हो गई यह दो एंट्री यह प्रविष्टी बच्चों यह हमारे निर्गमन की यानी डिवेंचर को इशू करनी की रिणपत्र को जारी करनी की प्रविष्टी थी अब इसके पश्चाच जैसे ऐसे समय आगे बढ़ेगा यह प्रविष्टी एक अप्रिल को हुई थी हमारे पास तिथी आएगी 30 सितंबर की 30 सितंबर आते ही रिणपत्रों पर ब्याज दे हो जाएगा तो हम ब्याज की प्रविष्टी यहाँ पर करेंगे पहले हम ब्याज को दे करते वे उसे डेबिट करेंगे रिणपत्र धारक को क्रिड़ करेंगे और साथ में उस पर आईकर भी काटेंगे तो बच्चों 2 लाख रुपय के हमारे रिणपत्र है उन पर ब्याज की दर है 10 प्रतिशत 2 लाख पर 10 प्रतिशत सालाना 20,000 रुपय बनते हैं लेकिन क्योंकि हम ब्याज 6 महिने का दे रहे हैं तो 6 महिने के लिए वो आधा यानि की 10,000 रुपय हो जाएगा 10,000 रुपय का ब्याज बनता है लेकिन उस पर हम पहले 10 प्रतिशत की दर से मानते हुए कर को घटाएंगे 10,000 रुपय पर 1,000 रुपय का कर आ गया तो बचे 9,000 रुपय जो की रिणपत्र धारक के लिए हमने यहाँ क्रिट कर दिये इसके पश्चात एक तो यह एंट्री हो गए आयकर को भुकतान करने की आयकर खाता डेबिट बैंक खाता क्रिट फिर रिणपत्र धारक को जब भुकतान किया तो रिणपत्र धारक खाता डेबिट बैंक खाता क्रिट तो बच्चो ये तीन एंट्री हमने यहाँ पर की ब्याज से संबंधित 30 सितंबर की तारीख को अब अगली एंट्री आएगी 31 मार्च को 31 मार्च को फिर से रिनपत्र ब्याज दे हो जाएगा फिर वही एंट्री 10,000, 9,000 और 1,000 रुपए फिर हम रिनपत्र धारक को भुक्तान करेंगे फिर हम आएकर जमा करेंगे तो बच्चो ब्याज की एंट्री आपने 2-3 बार देखें आपको समझ आ गई होगी एक चीज़ अब और समझनी है कि जब हमारा वर्ष खत्म होता है जो वित्वर्ष हम लेकर चल रहे है वो जब खत्म होता है तो उसके अंत में जो भी कुल ब्याज हमने दिया उससे हमें एक हानी मानते हुए लाब वहानी खाते में हस्तांतरित करेंगे एक ही बार इसलिए इसकी एंट्री हमने एक बार करी साल के अंत में लाब वहानी खाता डेबिट और रिण पत्र ब्याज खाता क्ररिट कुल 20,000 रुपे का जो ब्याज हमने दिया वो यहाँ पर आ गया तो बच्चों यहाँ थी रिण पत्र ब्याज खाते से जुड़ी हुई मुख्य प्रविष्टिया उधारण के साथ अब आगे चलते हैं और बात करते हैं मोचन की बच्चों मोचन का अर्थ होता है कि जब रिण पत्रों की अवधी समाप्त हो जाए तो कम्पनी द्वारा रिण पत्र धारकों से रिण पत्र लेकर उन्हें उनकी राशी वापस कर देना इससे जुड़ीवी प्रविष्टिया ना केवल राशी वापस करते वक्त मेहतवपूर हैं बलकि उससे पहले भी कम्पनी को उनके त्यारिया करनी पड़ती है ये त्यारी ना केवल हमें अपने खातों में करनी पड़ती है बलकि कम्पनी को अपने वास्तविक जीवन में उसके लिए राशी जुटाना, त्यारी करके रखना कि कल को जब हमें पैसे वापस करने पड़ेंगे तो हम उसका क्या करेंगे, पैसे कहां से आएंगे, ये सारी चीजों का कंपनी को ध्यान रखना पड़ता है, तो हम एक के करके इनको देखेंगे, वो एक अच्छे उदारन की साहता से इनके प्रविष्टियों पर भी नेजर डालेंगे, सबसे पहले आगे चलते हैं और बात करते हैं कि मोचन के तरीके क्या हो सकते हैं, एक कंपनी के पास रिण पत्रों का मोचन करने के चार विदिया होती है, पहली विदी में कंपनी एक मुष्ट भुक्तान करती यानि जितनी भी राशी रिण पत्रों की थी उसे एकठा उसकी समय की समाप्ती पर एक ही बार में सारी राशी वापस कर देना, दूसरी विदी किष्टों में भुक्तान करना कि मान लीजिए मुझे 10 लाख रुपए के रिण पत्र वापस करने थे, यानि उनकी राशी इसके पश्चात रिण पत्रों में एक जो अगली विदी है, वो यह कहती है कि कम्पनी यदि चाहे, तो रिण पत्र धारकों से उनकी राशी वापस करके रिण पत्र लेने की बजाए, खुले बाजार में आम निवेशकों की तरह जाकर रिण पत्र खरीज सकती है, इसे रिण पत्र धारक चाहे, तो उन रिण पत्रों को अन्शो में परिवर्तित कर सकते हैं, या उनके बदले में नए रिण पत्र भी ले सकते हैं, तो ये चार परिस्थितिया हैं, ये चार विकल्प हैं, जिनके द्वारा कम्पनी किसी रिण पत्र की श्रेणी में जारी किये पत्रों को cancel या निरस्त करती है उनकी राशी को भुकतान करती है हम इन विधियों पर जादा चर्चा नहीं करेंगे हम एक विधी के सहायता से उधारण लेकर इसको समझेंगे लेकिन उधारण वह प्रविष्टियों पर जाने से पहले मोचन से जुड़ी हुई कुछ बहुत महत्व पूर्ण जानकारी हमें अच्छे से ध्यान रखनी है बच्चो सबसे पहली जानकारी या है कि कमपनी अधिनियम हो के अनुसार एसे कई नियम बनाए गये है जिसके द्वारा यह सुनिश्चित किया जा सके कि कमपनी रिणपत्र-धारकों को उनकी राशी वापस करत पाएगी जिससे फिर जनता भी कठनाई में पढ़ सकती है तो सभी नियामक सभी अधिनियम जनता के कल्याण को धियान में रख्के बनाए जाते हैं इसलिए ऐसे कई नियम बनाए गए ताकि कमपनिया पहले से राशी जमा करें तयारी करें कि जब जरूत पड़े मोचन की रा यह ने भी रिड़ पत्रों का मोचन करना है उनको वापस करना है उनके लिए एक निश्चित हिस्सा अपने लाब में से निकाल कर कंपनी को रिजर्व बनाना होता है जैसा कि आप देख सकते हैं कि इन प्रावधानों के अनुसार कंपनी को लाब का एक हिस्सा अलग रखना होता है अपने लाब में से राशी निकाल कर उन्हें अलग रखनी होती है जिसे रिणपत्र मोचन के निधी के नाम से निधी या रिजर्व या फंड अलग अलग नाम उसे हमें बुला सकते हैं इसके नाम से हम रिड़पत्र मोचन के लिए एक राशी रिजर्व करके रखते हैं इसे हम तब तक रिजर्व करके रखते हैं जब तक की रिड़पत्र मोचनिय ना हो जाए रिड़पत्रों के मोचन के लिए जमाराशी को कमपनी और किसी जगह उपयोग नहीं कर सकती यह भी एक ध्यान रखने योग यह बात है कि उस राशी का कहीं और उपयोग नहीं किया जा सकता है। रिणपत्र शोधन के उद्देश्ची की पूर्ती के लिए एक कम्पनी को इस प्रकार के रिणपत्र शोधन प्रावधान का निर्माण करना पड़ता है। लेकिन यह निर्माण यह रिजर्व जो कम्पनी बनाएगी उसके कुछ शर्ते हैं। सबसे पहली शर्त तो यह है कि कुछ विशेश कम्पनियां हैं जिने इस प्रकार के शोधन के निर्माण की इस प्रकार के रिजर्व के निर्माण की आवशक्ता नहीं होती। बच्चो वो कंपनिया कौन सी है वो है Reserve Bank of India द्वारा नियमित अखिल भारतिय वित्य संस्थान, कुछ बैंकिंग कंपनिया, तो जो वित्य छेतर में आने वाली कंपनिया है, चाहे वो बैंकिंग कंपनिया हो या Reserve Bank of India द्वारा नियमित कुछ अन्य वित्य संस्थानों, ऐसे संस्थानों को यह रिजर्व बनाने की आवशक्ता नहीं होती इसके अलावा अन्य जितने भी कंपनिया यह संस्थान है यदि वो रिणपत्र जारी करते हैं तो उन्हें उनके मोचन के लिए एक निश्चित राशी निउन्तम निश्चित राशी इस अधिनियम के अनुसार र वह रिजर्व 25 प्रतिशत निउन्तम होना चाहिए बच्चो 25 प्रतिशत जो है वह मोचनिय रिणपत्रों की राशी का 25 प्रतिशत है यानि कि यदि एक कंपनी को अगले साल मान लीजे 10 लाख रुपए के रिणपत्र मोचन या शोधन करने है तो कंपनी को उससे पहले उसक का निउन्तम 25 प्रतिशत यानि धाई लाख रुपए एक रिजर्व बनाकर जिसे हम डिबेंचर रिडेंशन रिजर्व या रिणपत्र शोधन रिजर्व कहते हैं उसमें कम से कम 25 प्रतिशत रिजर्व रखने होंगे कम से कम हैं इसका अर्थात है कि कंपनी उसे जादा भी रिजर्व बना सकती है रिजर्व बनाने की तिथी भी निर्धारित है यदि हमें अगले वर्ष रिणपत्रों का शोधन करना है तो हमें उससे पिछले वाले वर्ष में 31 मार्च तक या रिजर्व बना लेना चाहिए हम उससे पहले जब चाहे बना सकते हैं लेकिन अंतिम्ति थी 31 मार्च है इस वर्ष का 31 मार्च अगले वर्ष के मोचनी अरिण पत्रों की राशी का 25 परतिशत बनानी के लिए हमारे को दिया गया है बच्चो ये शोधन या जो ये जो हम रिजर्व बना रहे हैं या कमपनी लाब की राशी से ही बना सकती है वह लाब जो सारे खर्चे पूरे करने के बाद लाभांज के रुप में बचा है ठीक है एक बार वापस देखते हैं क्या क्या मुख्य बाते हमने देखी पहली बात कि इस तरह के रिजर्व को बनाने के लिए बैंकिंग कमपनियों या और बिया इद्वारा नियमित कुछ अन्य वित्ति संस्थानों को इससे छूट दी गई है वो चाहे तो इसे ना राशी कितनी होनी चाहिए नियूनितम 25 प्रतिशत उन रिन पत्रों का जो आने वाले वर्ष में मोचन किये जाएंगे कमपनी चाहे तो जादा राशी भी रख सकती है फिर यह रिजर्व बनाने के अंतिम्तिति पिछले वर्ष के 31 मार्ज तक की है फिर हमने देखा कि यह र राशी बची है उस में से कमपनी को यह रिजर्व बनाना होता है इस रिजर्व को हम डिबेंचर रिडेंपशन रिजर्व या फिर रिणपत्र मोचन रिजर्व या निधी के नाम से जानते हैं बच्चों इसके अतरिक्त एक अतरिक्त하지 रर्ख्षा प्रदान करने के लिए अधिनियम में एक और कानुन बनाएगा, एक और नियम बनाएगा है, कि कम्पनी रिजर्व तो बनाएगी, साथ ही साथ कम्पनी को जितने भी रिणपत्र इस वर्ष में मोचन करने हैं, उनका नियूनतम 15 प्रतिशत एक निवेश भी करना पड़ेगा, जिसे डिबेंचर निवेश खाते में भी रखनी पड़ीगी, इस राशी को निवेश करने की या इस खाते को बनाने की भी अंतिम्तिती है, 30 अपरिल तक की, जिस वर्ष में यह मोचन होगा, उसके 30 अपरिल तक की तिती तक यह निवेश भी हो जाना चाहिए, जैसा कि आप यहाँ पर देख स आने वाली 31 मार्च को जो भी उसे रिड़ पत्र मोचत करने हैं, उनकी राशी का 15 परतिशत निवेश के रूप में रखना पड़ेगा, बच्चों इसमें निवेश के जो श्रोत है कि कम्पनी इस राशी को कहा निवेश कर सकती है, उसके भी कुछ विशेश श्रोत कम्पनी के लिए बताये गए हैं, यानि यह निवेश किवल कुछ इंगित या पहले से अधिनियम में दिये गए श्रोतों में ही किया जा सकता है, कम्पनी अपने मन से जहां चाहें वहां निवेश नहीं कर सकती, कुछ विशेश सरकारी निवेश श्रोत हैं, जहां पर कम्पनी इस को निवेश कर सकती है बच्चों रिजर्व का नियम या इस निवेश का नियम यह सब बनाने के पीछे मकसद यही होता है कि जनता को उनके राशी की सुरक्षा सुनिश्चित की जाए हमें कि मुख्य सूचनाय या मुख्य बिंदू को ध्यान रखना है रिजर्व कीती थी 31 मार्च निवेश कीती थी 30 अपरेल तो बच्चों आईए इस उधारन को लेते हैं और आराम से एक एक करके इन प्रविष्टियों को भी समझते हैं जो की मोचन से जुड़ी भी है हमारे उध XYZ Limited नाम की एक कंपनी है जिसने 1 अपरेल 2013 को 100 रुपए के 200 रिंड़ पत्र जारी किये इन रिंड़ पत्रों को 10 प्रतिशत के बट्टे पर जारी किया गया जो की लाब में से 10 प्रतिशत प्रीमियम के साथ मोचनी है यानि मोचन पर हम 10 प्रतिशत का प्रीमियम देंगे जा अंत में एक मुष्ट इनहें मोचन किया गया है, तो यह हमारे मोचन की शर्द है कि मोचन जो है वह फूर्श के अंत में एक सात्थ पूरी राशी का किया जा रहा है नीदेशकों द्वारा ये तेह किया गया है कि 31 मार्च 2017 को जारी करने के चार वर्ष बात 31 मार्च 2017 को रिणपत्र मोचन निधी बनाकर जो भी नियुनतम राशी है वो उसमें हस्तांतरित की जाएगी तो नियुनतम राशी तो हमें पता ही है 25 प्रतिशत की राशी नियुनतम बनानी है हमें यह भी पता है कि क्योंकि यह एक रिजर्व है तो यह कंपनी अपने लाब से निकाल कर बनाएगी तो आएए इसकी प्रविष्टियों को देखते हैं बच्चों सबसे पहले एक अपरेल 2013 को हमारी वही आवेदन की प्रविष्टि जिसमें हमने बैंक खाते को डेबिट किया आवेदन वह आवेदन खाते को क्रेड किया हमारे 100 रुपे के 200 रिणपत्र थे जिने हमने 10 प्रतिशत के डिसकाउंट या बट्टे पर जारी किया तो 90 रुपे का वो हो गया 90 रुपे गुणा 200 रिणपत्र यानी 18,000 रुपे बैंक में आ गए फिर हमने इसे हस्ता अंतिरित करना है फिर से वही एंट्री हम देखेंगे जो हम पहले भी देख चुके हैं कि आबंटन खाते में हमने यहाँ पर 18,000 रुपे लिखे रिणपत्र खाते में हमने कुल राश रिणपत्र खाते में आ गई इसके पश्चात अब एक तो कंपनी ने 2000 रुपे का यहाँ पर डिस्काउंट दिया और दूसरा कंपनी मोचन के वक्त भी 10% प्रीमियम देगी तो 2000 रुपे वो भी कंपनी के लिए खानी हो जाएगी तो कुल 4000 रुपे की हानी रिणपत्र निर प्रीमियम के नाम से बच्चों यह दो एंट्री हमारी निर्गम या जारी करते वक्त हम करते हैं इसके पश्चात बच्चों अब आते हैं मोचन पर मोचन से पहले 31 मार्च 2016 को हमें रिणपत्र मोचन आरक्षित खाता यानि डिबेंचर रिडेंशन रिजर्व या रिणपत बीस हजार के हैं उनका 25 प्रतिशत हो जाएगा 5000 तो 5000 रुपए का हमने रिजर्व बनाया जिसे लाब वहानी खाते से निकाला इसके पश्चात हमें निवेश करना है तो बच्चों निवेश की तिथी प्रश्ण ने नहीं बताई तो हम खुद क्या लिंगे से 30 अप्रिल ज निवेश कर दिया अब हम आ जाएंगे मोचन की तिथी पर मोचन की तिथी है 31 मार्च 2017 उस वक्त मोचन करने से पहले सबसे पहला काम जो किया जाता है वो यह है कि इस निवेश को हम बेच देते हैं इसे उल्टा कर देते हैं निवेश की इस एंट्री को उल्टा करेंगे के रिंपत्र है क्योंकि हम premium पर उन्हें मोचित कर रहे हैं और यह premium मोचं के वक्त हमारे लिए एक व्याय है तो उस premium को बच्चों आपको यहाँ पर debit करना है इसको ध्यान रखना है प्रीमियम डेबिट हो जाएगा और रिण पत्र धारक को राशी दे हो जाएगी तो वो क्रिडिट हो जाएगा फिर हम रिण पत्र धारक को इस राशी का भुकतान करेंगे तो 22,000 रुपे का कुल भुकतान बैंक खाते से हो जाएगा बच्चों अन्तिम चीज़ यह है कि जब हम रिणपत्रों का मोचन कर देंगे और रिणपत्र धारकों को भुक्तान कर देंगे तो इसके पश्चात जो रिजर्व हमने बनाया था अब उसकी कोई आवश्चता नहीं है तो मोचन के अंत में उस रिजर्व को भी हम हस्तांतरित कर देते हैं जनरल रिजर्व अकाउंट में यानि की सामान्य आरक्षित खाते में तो रिणपत्र मोचन रिजर्व खाते की कुल राशी 5000 रुपे की सामान्य आरक्षित खाते में हस्तांतरित हो गई इस प्रकार हमारी मोचन से जुड़ीवी प्रविष्टियां भी खत्म हो जाती है बच्चों इस अध्याय के तीनों भागों में हमने बड़े ही एक सिलसलेवार तरीके से चरणबद तरीके से देखा कि रिणपत्र क्या होते हैं वो अंचों से कैसे अलग है रिणपत्रों को जारी करते वक्त किस प्रकार की प्रविष्टी करते हैं रिणपत्रों को जारी करने की विशेश स्थितियां जैसे की रोकड के बदले में या समपारशुईक प्रतिभुती के बदले में हम क्या करेंगे यदि हमें मोचन की स्थितियों का ध्यान रखते हुए रिणपत्र निर्गम के स्थिति को प्रविष्टी में दिखाना है तो क्या करेंगे और अंत में आज हमने फिर यह भी देखा कि ब्याज की प्रविष्टियां कैसे होंगी वह सबसे महत्वपून मोचन पर हमें कैसे रिजर्व बनाना है निवेश करना है और मोचन की ब्रविष्टियां करनी है मैं आशा करता हूँ आपको यह तीनों भाग और यह पूरा अध्याय अच्छे से समझाये होंगे धन्यवाद अड़ झालागो प्रविष्टिया अवितन करना है झाल झाल